नेक्स्ट प्रोग्राम है हमारा कि accept the radius and print area and perimeter of a circle. तो अब यहाँ पे क्या है कि हमें एक ऐसा प्रोग्राम लिखना है जो कि यूज़र से रेडियस एज ए इनपुट ले और उसका एरिया और Perimeter हमें आउटपुट दे। तो इंटीजर मेन और यहाँ पे हमने ले लिया और यहाँ पे हम रेडियस जो है हम फ्लोट टाइप का ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे एक मुझे एरिया स्टोर और Perimeter के लिए तो एक और यहाँ पे हम इसी में लिख सकते हैं, नेक्स्ट लाइन भी लिख सकते हैं। अब यहाँ मैंने सेमी कॉलन दे दिया इसलिए मैं नेक्स्ट लाइन में ले रहा हूँ। तो एक हो गया Perimeter और एक हो गया एरिया, ये हो गया। अब यहाँ पे हम प्रिंट करा देंगे कि एंटर, यहाँ पे हम यूज़र से क्या कर रहे हैं, रेडियस ले रहे हैं, तो रेडियस ले लेंगे और फिर इसको हमने स्टोर करा लिया और रेडियस चूँकि फ्लोट का ले रहे हैं तो यहाँ पे हमारा रेडियस आ गया। अब हम क्या कैलकुलेट करेंगे, Perimeter. Perimeter का फॉर्मूला क्या होता है, टू इंटू पाई, पाई का वैल्यू कितना, थ्री पॉइंट वन टू पाई और इंटू आर. Perimeter हमारा इसमें स्टोर हो गया। उसी तरह से हमारा क्या एरिया, तो एरिया क्या हो जाएगा, three point one four pi into R into R. तो ये हमारा एरिया हो गया। अब यहाँ पे हम क्या हो गया कि डायरेक्ट प्रिंट एफ लिख के हम दिखा सकते हैं कि एरिया इतना और Perimeter इतना। लेकिन अब इसको थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए तो हम इसको क्या कर देंगे, थोड़ा अच्छा दिखने के लिए the area and perimeter of a circle, और ये जो है दोनों ये सेम लाइन में है। यहाँ पे प्रिंट एफ मतलब मेरा ये पेज थोड़ा शॉर्ट पड़ रहा है इसलिए मैंने एक ही लाइन में लिखना है। तो the area and perimeter of a circle whose radius is, radius क्या है, किस टाइप का, फ्लोट में, परसेंट, और यहाँ पे क्या है आर इज, यहाँ पे the area and perimeter of a circle whose radius is, यहाँ पे हम कर सकते आर। अब क्या है कि एरिया, तो एरिया कितना हो जाएगा, percent F and percent F, यहाँ पे हमने क्लोज कर दिया। ये ध्यान रहे कि ये जो है ये सारा एक ही लाइन में हमें लिखना है। ये प्रिंट, प्रिंट एफ का जो सारा एक लाइन में है, मेरे पास ये जो स्पेस जो इधर कम पड़ रहा है, नहीं तो स्क्रीन पे नहीं दिखेगा, इसलिए मैं लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे पहला क्या हो गया, area and perimeter of a circle. यहाँ फर्स्ट परसेंटेज रेडियस, तो यहाँ पे हमने क्या दे दिया, कॉमा के बाद रेडियस देन एरिया।
Area ए में स्टोर है और Perimeter पी में स्टोर है। यहाँ पे हमने क्लोज कर दिया और उसके बाद हमारा यहाँ पे प्रोग्राम क्लोज हो गया। ये बस समझने के लिए है कि ये एक ही लाइन है, ये हमारा एक ही लाइन है। तो इस तरीके से हम Area और Perimeter फाइंड कर सकते हैं। मेरे ख्याल से पूरा क्लियर है। हम्म।